वेलकम बैक गाइस, कैसे हैं आप लोग? और मैं आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को PlayStation 2 का एक बहुत बड़ा इशू solve करके बताने वाला हूं। प्रॉब्लम क्यों आती है वो और उसके फिक्सेस क्या-क्या हैं वो भी आपको इस वीडियो के जरिए बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि प्रॉब्लम क्या है। देखो, आप PlayStation 2 के अंदर जरूर USB पेन ड्राइव से गेम खेल रहे होंगे, लेकिन होता क्या है कि जब हम USB Hardisk लगाते हैं तो वो रन नहीं करती है। ठीक है, मेरे पास में ना ज़्यादातर ये वाली हार्ड डिस्क हमारी बिकती है और इस तरीके के केसेस में आती है। ठीक है, इसके साथ में इस तरीके का आपको ये कन्वर्टर कनेक्टर मिलता है ये छोटा सा, और ये इस तरीके से लग जाती है। और दोस्तों इसके अंदर जो हार्ड डिस्क होती है वो हमारी ये वाली हार्ड डिस्क होती है, आपने देखा होगा जो लैपटॉप्स में लगती है, और ये हम PlayStation 3 4 में भी इस्तेमाल करते हैं, बेस्ट हार्ड डिस्क होती है। अब लोग क्या कहते हैं ना, आपकी हार्ड डिस्क खराब है, लेकिन अगर आपने एक ट्रस्टेड जगह से खरीदी है, अच्छी जगह से खरीदा है, हमारी वेबसाइट से खरीदा है, तो हम टेस्ट करके भेजना पसंद करते हैं। तो उसमें क्या हो रहा है, जब टेस्ट करके आपके पास में पहुंच रही है तो फिर वर्क ना करे तो आपको थोड़ा सा सोचना समझना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि प्रॉब्लम ये है कि ये हार्ड डिस्क को प्रॉपर पावर नहीं मिलती है। ठीक है, सबसे पहला इशू ये है कि यहाँ पे जो हार्ड डिस्क है, जहाँ पे मैंने यहाँ पे बिल्कुल उंगली उंगली रखी हुई है ना अंदर से मदरबोर्ड में, जो मैं आपको अब स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ, ये वाली आईसी में प्रॉब्लम होती है, ये प्रॉपर आईसी में करंट नहीं आता है। ठीक है, ये जो PS2 है हमारा 8.5 वोल्ट डीसी पे वर्क करता है। यहाँ पे इसकी PS2 90,000 है तो यहाँ पे सप्लाई होती है और अडेप्टर वाले में पीछे से अडेप्टर लग जाता है। सो इसके अंदर सप्लाई अंदर है। मदरबोर्ड ज्यादा शॉर्ट होने के करके इसमें ये दिक्कत आती है और 90,000 मॉडल में ये ज्यादा देखने को मिलती है। तो होता क्या है कि इस आईसी से 8.5 वोल्ट कन्वर्ट करके ठीक से एम्पियर बराबर नहीं निकाल पाता, जिसकी वजह से इस हार्ड डिस्क पूरी पावर नहीं मिलती है। तो अगर आप इस पे कान लगाओगे ना तो आपको टक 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 की आवाज आ रही होगी। इसका मतलब यह है कि प्रॉपर पावर ही नहीं आ रही है इसमें। और दूसरा क्या होता है, ये गिर भी जाती है तो भी ऐसा होता है, लेकिन अगर प्रॉपर पैकिंग में जा रही है, ठीक है, टेस्टेड है, फिर इशू नहीं होने वाला। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख लेना कि इशू अगर आपके PS2 में है ना, ठीक है, तो ये आईसी आपको चेंज करानी पड़ेगी। ये आईसी अपने PlayStation 2 के कहीं भी रिपेयरिंग सेंटर पे आप दे सकते हैं रिपेयर कराने के लिए, और अगर आप चाहें ना हमारी शॉप पे भी भेज सकते हैं। आपको पता जो है एड्रेस व्हाट्सएप पे भी मिल जाएगा। हमारी वेबसाइट के सबसे नीचे में आपको शो हो जाता है। हमारी वेबसाइट पे सीओडी तक मिलती है हर प्रोडक्ट को लेकर, और उसके लिए 300 एडवांस देके आप बाकी की अमाउंट सीओडी पे दे सकते हैं। ठीक है, तो ट्रस्टेड प्लेस है आपके लिए। लेकिन अब ये तो हो गया कि भाई साहब आपको PS2 रिपेयर कराना पड़ेगा, है ना, ठीक है, ये पहला fix था, रिपेयर कराना पड़ेगा। लेकिन अब आप सोचोगे यार कि मेरा PS2 बिल्कुल न्यू था, आज तक तो खोला नहीं, अब क्यों खुलवाऊं, और ये छोटी सी प्रॉब्लम है, मैं पेन ड्राइव से ही गेम खेलूंगा। तो दोस्तों आपको ना ये घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि आपको PS2 खुलवाना पड़ेगा, आपको PS2 नहीं खुलवाना पड़ेगा, आपको PS2 कहीं भेजना भी नहीं पड़ेगा। इसका fix मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। देखो दोस्तों, अगर आप ये केस बाय किए हो, ठीक है, इसमें ये हार्ड डिस्क है ना, तो इस केस से निकाल लो, ठीक है, ये हार्ड डिस्क निकाल लो, सबसे बढ़िया। और अब जो मैं आपको दिखाने वाला हूं ना, उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लो। देखो, और आगे जब कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो इसी तरीके की आएगी तो नोटिफिकेशन नहीं मिलने वाला है। जब चैनल सब्सक्राइब करोगे तभी तो नोटिफिकेशन आएगा। तो भाई कुछ दिन बाद देख लूंगा चैनल, ऐसा नहीं करो, चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो वीडियो को, तो आपके लिए मोटिवेशन मुझे मिलेगा, मतलब आप करोगे लाइक तो, और मैं आपके लिए वीडियो और लेकर आऊँगा। आप डेली बेसिस पे वीडियो लाने की कोशिश करेंगे, लाइव हमारे जो सेशंस होंगे वो भी रहेंगे जिनमें आपकी प्रॉब्लम्स को गेमिंग की सॉल्व करूँगा, ठीक है। तो वो वीडियोज़ के लिए भी ना चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो fix ये है कि इस तरीके का कन्वर्टर ले लो, ठीक है। अब इस कन्वर्टर के फ़ायदे क्या हैं? आप कहोगे कि भाई ये वाला ज़्यादा आसान था, बंद था, अच्छा दिखता है ना, लेकिन अब ये कन्वर्टर बंद तो नहीं आता देखो, लेकिन इसमें ना बहुत बेनिफिट है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि जब हम इसको इसमें लगा देंगे ना, ठीक है, यहाँ पे लगा दो, ओके। अब ये भी तो ऐसे ही लग जा रहा है सिंगल, ठीक है, USB में आप कहोगे कि भाई ये सिंगल लग गया है ना, तो अब इसमें बेनिफिट क्या है देखो, ये सिंगल पावर पे जो पूरी पावर जा रही है, एक सिंगल वायर में जो यहाँ पे हमारे पास पहुँच रहा है पूरा एम्पियर बराबर नहीं पहुँच रहा, सपोज नहीं पहुँच रहा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अब ये दूसरा वाला जो पॉइंट है, ये, ये, ये वाला भी लगा दो। अब इससे होगा क्या कि जो PS2 का यहाँ पे पोर्ट्स है ना, सेपरेट पावर आती है यहाँ पे, ठीक है, दोनों में एम्पियर बराबर आते हैं। अब कम आ रहे हैं तो भी दोनों में कम आएंगे, ज़्यादा आ रहे हैं तो दोनों में ज़्यादा आएंगे, बराबर आ रहे हैं तो दोनों में बराबर आएंगे। तो इसमें आपका फ़ायदा क्या है कि अगर आपने दूसरा प्लग भी लगा दिया ना, ठीक है, तो इसको पावर बराबर मिलेगी, पावर बराबर मिल गई तो इसको पूरे एम्पियर मिलेंगे और ये हार्ड डिस्क चल जाएगी। ये तो मैं देखो स्क्रीन पे भी आपको ना अभी टीवी पे लगा के चेक कराऊंगा अभी, लेकिन उससे पहले एक और चीज़ बता दूं। अब जैसे ये वाली हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये तो छोटी हार्ड डिस्क है ना, 5 वोल्ट पे भी चल जाती है, लेकिन इसकी बजाय ये वाली हार्ड डिस्क लगाएंगे, ये जो बड़ी है, देखो आप कितनी बड़ी हार्ड डिस्क है, डेस्कटॉप की हार्ड डिस्क है, लैपटॉप की हार्ड डिस्क है, P S three, P S four में भी चलती है, ठीक है, तो एक्सबॉक्स 360 और काफी कंसोल्स में आती है। तो ये वाली हार्ड डिस्क को चलाओगे कैसे? अब ये तो सभी को पता है, ये 5 वोल्ट और 12 वोल्ट इसमें चाहिए, ठीक है ना, ये 12 वोल्ट पे चलती है दोस्तों, 12 वोल्ट चाहिए इसके लिए, पूरे 12 वोल्ट। तो ये कनेक्टर तो यहाँ लगा दोगे, ठीक है, सही है, लेकिन अब क्या इसको भी पावर मिल जाएगी? है, ऐसा नहीं है। ये आपने लगा दी, इसको भी पावर मिल जाएगी, ऐसा नहीं है दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं। देखो ये कनेक्टर में यहाँ देख लो, ठीक, मेरी बिल्कुल जहाँ पे फिंगर है यहाँ पे देख लो, ठीक है। अब इस होल पे क्या करना है आपको, ये देख लो अडाप्टर, 12 वोल्ट वाला अडाप्टर, ध्यान से देख लो आप, इस अडाप्टर की पावर देख लो, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ 12 वोल्ट 3 एम्पियर, तो 3 एम्पियर बाय कर लेना, ठीक है, 3 एम्पियर बाय कर लोगे ना, ठीक, तो ये वाली पिन इसमें लगा देना, तो आपकी ये हार्ड डिस्क भी PS2 के साथ चल जाएगी और ये करंट में लगा देना, ठीक है, एसी पावर में। सो, अब बताओ कितनी शानदार चीज है, है ना। अगर ये हार्ड डिस्क भी आप चला सको, है ना, कितना बेनिफिट वाली चीज है। तो इस कन्वर्टर का ये कमाल है दोस्तों, सिर्फ इसी कन्वर्टर में ये ऑप्शन आता है।
सही है, बारह वोल्ट भी पूरे मिल गए, पाँच वोल्ट भी बराबर मिल गए, तो भी ये काम हो जाएगा। सपोज़ करो, सपोज़ कि आपने ये हार्ड डिस्क लगाई हुई है, ठीक है, ये वाली ये लगाई हुई है और अब इसमें अडाप्टर नहीं लगाया, ठीक है ना, और सिंपली ऐसे लगाई है जैसे मैंने आपको सबसे पहले बताई, ये भी आपका काम प्रॉपर नहीं कर रही है सपोज़ करो, तो आप क्या करोगे ना, तब भी 12 वोल्ट का अडाप्टर लगा लो, आपका काम solve हो जाएगा। तो यहाँ पे चेक करने के लिए सबसे पहले मैंने अपने PlayStation 2 में ये हार्ड डिस्क लगा ली है, ठीक है, ये आपके सामने दिखाई दे रही है। अब मैं आपको टीवी की स्क्रीन दिखाता हूँ। तो दोस्तों सामने आप देख सकते हैं कि OPL के साथ में ये हार्ड डिस्क वर्क नहीं कर रही है। इसको निकाल देता हूँ यहाँ पे, और दोस्तों ये वाला जो कनेक्टर वाली हार्ड डिस्क है ना, ये मैं लगा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों ये अब सिंगल बोर्ड पे लगी है ना, इसकी वजह से क्या होगा कि इस हार्ड डिस्क में प्रॉपर पावर तो मिल नहीं रही है, तो वैसे आपकी हार्ड डिस्क ख़राब भी हो सकती है, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसको पूरी पावर दे दीजिए, दूसरा कनेक्टर जो है तुरंत लगा दीजिए, और आप देखेंगे कि हार्ड डिस्क की जो एलईडी है, अगर इसको प्रॉपर पावर मिल गई है तो ये ब्लिंक करेगी और आपकी हार्ड डिस्क कनेक्ट हो जाएगी। आपके गेम जो है स्क्रीन पे सामने आ चुके हैं। तो इस तरीके से ये fix है जो कि आप कर सकते हो, ये कनेक्टर बाय करके। ये बाय करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आपको सामने स्क्रीन पे भी कन्वर्टर पूरा शो हो रहा है, ये बाय कर लेना सिंपली। और इस कन्वर्टर का सबसे मेन बेनिफिट जो है ना, वो बड़ी हार्ड डिस्क भी लगा सकते हो, छोटी भी लगा सकते हो, ठीक है, तो सब कुछ कर सकते हो। बहुत अच्छी हार्ड डिस्क वाला कनेक्टर है, बाय कर लेना सेपरेटली अगर आपको हार्ड डिस्क नहीं मिले चलती हुई तो। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे पता है कि आपको मेरी वीडियो सही लगती हैं, आपको कुछ सीखने को मिलता है। और अगर आप चाहते हो ना कि दोस्तों लाइव सेशन इसके साथ में भी जुड़ो और आपको और वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिले, तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करो। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, नोटिफिकेशन ज़्यादा मिलेंगे, आपको ज़्यादा कुछ सीखने को मिलेगा। डेली बेसिस पे वीडियो आने वाली है, दोनों चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लो। मैं मिलूंगा न्यू वीडियो के साथ में। Thank you so much guys, bye.